हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे NZW versus ENW full stats plus info, यानी कि न्यूजीलैंड वुमेन और इंग्लैंड वुमेन के बीच में आपको women's ODI world cup match number 19 का जो देखने को मिलेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है दोस्तों। अगर आप देखोगे सेमीफाइनल की रेस के हिसाब से it is one of the most crucial matches. मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के लिए, दोनों के लिए ये मस्ट विन है। लगभग जो टीम हारेगी वो बाहर हो जाएगी, मैथमेटिकली चांस रहेगा पहुंचने का, लेकिन रियलिस्टिकली टीम्स लगभग आउट हो जाएगी जो भी हारेगी। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है और दोनों टीम्स फेवरेट थी सेमीफाइनल में जाने के लिए इस वर्ल्ड कप की शुरुआत से पहले, तो बहुत ही कड़ा मैच देखने को मिलने वाला है। बाकी दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें तो अभी भी आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो तो आप वैसे ही बहुत लेट हो। टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में रखा हुआ है, तो आप टेलीग्राम में ज़रूर जुड़ जाओ यहाँ से वीडियो की डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट से। और आईपीएल के टाइम पे बहुत फेक चैनल बनते हैं तो उसका भी आपको ध्यान रखना है, किसी गलत चैनल में नहीं घुसना। सही चैनल जुड़ने के लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन टॉप कमेंट में जाएँ। यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब कर लें, आपको हमारा चैनल वेरीफाइड मिलेगा टेलीग्राम पर भी और यूट्यूब पर भी। दोस्तों अब हम बात करेंगे वेन्यू की। ईडन पार्क ऑकलैंड में ये मैच हो रहा है। ईडन पार्क ऑकलैंड की अगर मैं बात करूं तो मैंने कल ही आपको बताया था, one of the small grounds है जहां पे रन्स काफी ज्यादा बन जाते हैं, हाई बाउंड्री परसेंटेज। ये कल के मेरे वर्ड्स हैं। आप अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच देखोगे आप समझोगे कि highest target in successful chase जो हुआ है वर्ल्ड कप्स में वो इसी मैच में हुआ है। ये आज ही मैच हुआ है इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, यानी कि ये जो मैच है जो खेला जाएगा न्यूजीलैंड इंग्लैंड का वो खेला जाएगा यहाँ पे जल्दी जल्दी सुबह सुबह 20 मार्च को, ठीक है, 3:30 AM India के हिसाब से। अभी 19 मार्च के दिन यहाँ पे इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ है और हाईएस्ट सक्सेसफुल चेज ऑस्ट्रेलिया ने मारा। 11 में से 6 विकेट फास्ट को, 4 स्पिन को। एक्चुअली स्पिन ना देखने को मिली नहीं, स्पिन नहीं हुई है, लेकिन इस मैच में हो सकता है हो जाए। क्यों? 99.3 ओवर्स के लिए यही विकेट यूज हुई है। ऑकलैंड में और कोई मैच नहीं है, I think ये पहला मैच था। एक मैच जो हम वीडियो अभी कवर कर रहे हैं वो होगा, उसके बाद ऑकलैंड में कोई मैच नहीं होगा क्योंकि ये विकेट ज़्यादा टूट जाती है नॉर्मली, ठीक है। सो यहाँ पे अभी थोड़ी सी स्पिन आपको हो सकता है देखने को मिल जाए। कल बेहद कम स्पिन थी, मैं ये बता देता हूँ आपको। इस मैच स्टैट्स देखना चाहोगे तो बिल्कुल देख सकते हो। यहाँ पे आप प्रैक्टिस मैच में स्टैट्स देखोगे इंग्लैंड के तो आपको देखने को मिल जाएंगे फुल स्टैट्स, प्लस इवन अगर आप चाहो यहाँ पे इनके प्लेयर रोल्स भी देख सकते हो। लेकिन मैं आपको लेके चलूंगा इन्होंने वर्ल्ड कप में क्या परफॉर्मेंस दी इंग्लैंड। सो फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे इंग्लैंड वुमेन की, जिन्होंने 4 में से केवल एक ही मैच विन किया है, 3 उन्होंने हारे हैं दोस्तों। तो जो 3 हारे हैं वो तो ठीक है, लेकिन ये हमारे लिए नुकसान है। जो जीते हैं मैच इंडिया से जीते हैं अपना पिछला मैच, हाई ऑन कॉन्फिडेंस आ रहे हैं, वो क्यों नुकसान है हमारे लिए? क्योंकि ऑब्वियसली एज इंडियन मैं चाहता हूँ इंडिया की टीम जाए आगे के राउंड में और सेमीफाइनल खेले। लेकिन दोस्तों इनकी टीम में अगर देखा जाए कोई कमी नहीं है यार, टीम अच्छी है, परफॉर्मेंस नहीं आ रहा। स्टार प्लेयर कैथरीन ब्रंट जो कि गेम चेंजर प्लेयर हैं, रेगुलरली परफॉर्म नहीं कर रही हैं, which is a big कह सकते हो let down for England team. यहाँ पे लास्ट मैच में अन्या श्रबसोल आ गई फॉर्म में, क्या कैथरीन ब्रंट आएंगी फॉर्म में, इस मैच में देखना होगा।
ईडन पार्क के वेन्यू पे मे बी, जैसे हमने कल एलिसा हीली की बात करी थी, क्या पता आप कैथरीन ब्रंट भी अपना दमखम दिखा दें। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूंगा कि दोनों टीम्स फिफ्टी फिफ्टी मान के चलो। न्यूजीलैंड इंग्लैंड मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई भी टीम फेवरेट है, both teams are equal chance to actually win this match, ठीक है। सो यहाँ पे एमी एलन जोन्स ओपनिंग करे और डेनियला वाइट थ्री डाउन पे आए। अब मेरे चाहने से तो इंग्लैंड की टीम चलेगी नहीं, तो यहाँ पे डेनी वाइट आ रही है ओपनिंग पे टेमी बोमोंट के साथ, जो इनकी सबसे कंसिस्टेंट प्लेयर आई है, 74, 46, 62 एंड लास्ट मैच में इंडिया के आगे वन। लेकिन वहां पे स्टेप अप कौन करके गया, इनकी सबसे अच्छी बल्लेबाज Heather Knight. Nat Sciver quality allrounder है, बहुत अच्छी प्लेयर है। एमी एलन जोन्स 53 एक आया है, उसके अलावा फेल हुई हैं। सोफी डंकले 17, कैथरीन ब्रंट 0। तो ये कुछ इनके पास प्लेयर्स है जो बल्लेबाजी में आपको दिखेंगे। हालांकि सोफी एक्लेस्टोन, शार्लेट डीन दोनों अच्छी खासी कंट्रीब्यूशन दे सकती हैं बल्लेबाज में, ठीक है। तो बॉलिंग वाइज लास्ट मैच में आपके लिए और मेरे लिए सबसे बड़ी गेम चेंजर ढाई परसेंट सिलेक्शन वाली, जब हमने वीडियो में ली थी एक परसेंट सिलेक्शन वाली शार्लेट डीन, इन्होंने लगभग चौदह दशमलव दो ओवर डाले हैं, पांच विकेट निकाले हैं, ठीक है। सोफी एक्लेस्टोन ने यहाँ पे पांच विकेट निकाले हैं, नेट सीवर ने केवल और केवल चार विकेट निकाले हैं, अन्या श्रबसोल चार विकेट, केट क्रॉस दो विकेट, कैथरीन ब्रंट एक विकेट और हैदर नाइट जीरो विकेट बारह ओवर करके। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो भी अगर आप देखना चाहो यहाँ पे नीचे इजीली आप आके देख सकते हो। किसी भी प्लेयर का आपको रिकॉर्ड देखना है, यहाँ पे full stats and info ODI record उनका मैंने इस वर्ल्ड कप की स्टार्ट से पहले लिख के रखा था। बाकी वर्ल्ड कप के मैचेस यहाँ पे आपके लिए कवर हो गए हैं, तो ये एड ऑन उसमें हो जाएंगे। करंटली इनफॉर्म प्लेयर इनकी जो है वो टेमी बोमोंट है, मेरे को साथ में हैदर नाइट अच्छी लग रही है, नेट सीवर इज क्रूशल. उसके बाद यहाँ पे कैथरीन ब्रंट क्रूशल है। ग्रैंड लीग में आप सोफी डंकले को ट्राई कर लेना, मल्टी बैगर टिप यहाँ पे आपके लिए है, इनके लिए सोफिया डंकले के लिए, ठीक है। थोड़ा रिस्की रहेगा बट एक थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो वहाँ पे। बाकी शार्लेट डीन है इंपॉर्टेंट प्लेयर, केट क्रॉस है, बॉलिंग अच्छी करती है, अन्या श्रबसोल ने लास्ट मैच में फॉर्म दिखा दी और कुछ कुछ डेथ में भी बॉलिंग कर रही हैं। सो इंग्लैंड वुमेन के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो यहाँ पे हम डिस्कस कर लिए हैं। अब हम चलेंगे न्यूजीलैंड वुमेन पे। न्यूजीलैंड वुमेन के प्लेयर रोल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, जिस भी प्लेयर का आप रोल देखना चाहो देख सकते हो। अब प्रैक्टिस मैच की बात करें जहाँ पे ये दो विन किए, एक विन किए थे, एक लॉस किए थे दो में से, और परफॉर्मेंसेज अगर आपको प्रैक्टिस मैच की रीड करनी है तो यहाँ पे आप परफॉर्मेंसेज भी उनकी दोनों मैचेस की देख सकते हो। यहाँ पे न्यूजीलैंड की अगर बात करें, ये पाँच में से दो मैच विन किए हैं और तीन हारे हैं। अगर ये मैच जीत जाते हैं उनके पास अच्छा खासा मौका रहेगा अगले राउंड में जाने का। टीम इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, अपने घर पे खेल रही है। नंबर ग्यारह पे हैना रोव आती है जो डोमेस्टिकली बहुत अच्छी बल्लेबाज है। तो यहाँ पे इनके all eleven players are good players जो बल्लेबाजी कर सकते हैं। इट्स जस्ट कि कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं कर रहा और मिलके नहीं कर रहे अभी तक। जब जब मिलके करेंगे तो मुझे लगता है न्यूजीलैंड की टीम अनबीटेबल है और ऑस्ट्रेलिया को भी पोस्ट कर सकती है चैलेंज। सोफी डिवाइन एक सौ आठ और तिरानवे, बीच में चौदह, पैंतीस और छः, दो स्कोर उन्होंने पांच में से बहुत ही तगड़े मारे हैं, ठीक है। और लास्ट मैच में मैंने आपको बता दिया था ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है क्योंकि हेले जेंसन बाहर हो गई थी और एक बॉलर कम होते ही सोफी डिवाइन के स्टॉक्स हाई हो जाए क्योंकि रन्स करती हैं और ओवर भी करेंगी उस केस में एक बॉलर के कम होने से। सो समझ गए होंगे आप, इसलिए मैंने बोला था लॉजिक यही है। अगर हेले जेंसन वापस आती है फिर हम रिस्क लेके सोफी डिवाइन को ड्रॉप कर सकते हैं, अदरवाइज बिल्कुल नहीं। ओके, में जिन्होंने लास्ट मैच में चार रन किए, एक ही मैच में 79 not out आया, उसके अलावा 16 के अंडर गई हैं। हालांकि मोस्ट एक्सपीरियंस प्लेयर, ये मैच कहाँ पे हो रहा है? ईडन पार्क में, बहुत अच्छा सरफेस, तो सूजी बेट्स आपकी could be a good game changer, ठीक है। एमिलिया कर तो मेरी फेवरेट प्लेयर है, आई हैव ऑलरेडी सेड कोई भी न्यूजीलैंड का मैच होगा 101% इस वर्ल्ड कप में मेरी कैप्टन एमेलिया कर रहेगी। She is my favourite player and why favourite you can see, runs देख सकते हो, तीन मैच में 40 प्लस किए हैं, विकेट्स भी आप नीचे देखोगे तो एमिलिया कर ने पांच मैच में आठ निकाली हैं, दो मेडन भी किए हैं, कैचिंग पोजीशंस में भी रहती है, कंप्लीट ऑलराउंडर है मेरे भाई, ठीक है। एमिलिया कर यार यू आर माई फेवरेट, मैं तो इनको बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। बाकी एमी सदरवेट इकतीस पचहत्तर फोर्टी फोर और वन, मैडी ग्रीन नाइन ट्वेंटी सेवन थ्री और थर्टी, ब्रुका हॉलिडे तीन और चौबीस दो मैच में खेली है, केटी मार्टिन ने ठीक ठाक खेला फोर्टी फोर फोर्टी वन नाइनटीन और nine, Frances Mackay seven not out last match में मेन बॉलर हैं, लिया ताहू कॉन्ट्रीब्यूट कर सकती है बल्ले से, जस्कर भी कर सकती है, हैना रोव भी, एवरी वन मैंने बताया न्यूजीलैंड की टीम में बल्लेबाज। सो बॉलिंग वाइज दोस्तों Lea Tahuhu has been terrific, thirty nine overs में नौ विकेट निकाले हैं। एमिलिया कर ने पांच मैच में फोर्टी फोर ओवर जो दर्शाता है मेन बॉलर है टीम की, आठ विकेट भी, हैना रोव पास चार विकेट हैं, जस्कर तीन विकेट, एक्चुअली काफ़ी ओवर्स डालती थी, कुछ एक दो मैचेस से कम डाल रही हैं। हेले जेंसन चार विकेट, फ्रांसिस मकई चार विकेट, ठीक है। तो इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट में गेम चेंजर मुझे यहाँ दिख रही है जस्कर, बल्लेबाजी में बेट्स। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो इन दोनों को इकट्ठे ट्राई कर लेना, ठीक है। बाकी ये न्यूजीलैंड के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है, फुल प्रोफाइल आपको देखने को मिल रही है, फुल रिकॉर्ड आपको देखने को मिल रहा है। आप इजीली यहाँ पे किसी को भी प्लेयर को जज करना चाहो तो रिकॉर्ड देख के जज कर सकते हो। विकेट कीपिंग सेक्शन, जब आप विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे आपको केटी मार्टिन मिलेंगी, एमी एलन जोन्स मिलेंगी, दोनों ही अच्छी प्लेयर हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छी जो मुझे लगती है वो Amy Ellen Jones. Actually Katey Martin भी अच्छी प्लेयर हैं, बट ये थ्री डाउन पे आएंगी, केटी मार्टिन फोर से फाइव डाउन पे आएंगी। ज़्यादा सेफ हो जाएगा जिसकी टीम की बल्लेबाजी है, यानी न्यूजीलैंड की तो आप मार्टिन को ले लो, इंग्लैंड की तो आप जोन्स को ले लो। मैं अभी जोन्स के साथ गया हूँ एंड मोस्ट लाइकली मैं जोन्स को ही टीम में रखूँगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा गौर करके चलोगे। बाकी मार्टिन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप रख सकते हो, ज़्यादा लोगों ने उनको रखा है। बल्लेबाजी वाइज दोस्तों मैंने यहाँ एमी सदरवेट को बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर माना है हमेशा, क्योंकि वो बॉलिंग भी कर लेती हैं, लेकिन कुछ मैचेस में उन्होंने नहीं करी है, केवल आई थिंक बांग्लादेश के सामने ही करी थी और वहाँ वो तीन विकेट लेके गई थी। आप चाहो ज़रूर रख सकते हो उनको, मैंने भी अपनी टीम में जगह दी है। टेमी बोमोंट है, उनको भी मैंने रखा है और हैदर नाइट को भी रखा है, क्योंकि ये दोनों तो देखो क्रूशल बल्लेबाज हैं, बहुत अच्छा कर लेती हैं। हो सकता है मुझे कैटेगरी में इस बल्लेबाजी में क्रेडिट एडजस्टमेंट करना पड़े और एमी सदरवेट की जगह डेनी वर्ड को लेना पड़े। मैं ये करना नहीं चाहता, बट हो सकता है अगर मुझे क्रेडिट की प्रॉब्लम आए तो मैं ये करूँगा आगे, हो सकता है आपको मैं ये दिखाऊँ, ठीक है। बाकी यहाँ सूजी बेट्स ऑलरेडी बता चुका हूँ, could be a game changer. इस मैच में थोड़ी सी क्रेडिट की प्रॉब्लम है, लेकिन इसी रीज़न से हमने नहीं लिया, अदरवाइज ये विकेट पे वही काम जो कल आपको करके दिखाया अलीसा हीली का स्पेशली बोला था, तो वो काम सूजी बेट्स भी कर सकती हैं। Then मैडी ग्रीन है, ठीक ठाक है, थ्री डाउन आएंगी, ब्रुका हॉलिडे फोर डाउन आएंगी, लॉरेन विनफील्ड वैसे ओपनर है, लास्ट मैचेस खेल नहीं रही, एम एल एम और प्लीमर नहीं खेलेंगी, ना ही जॉर्जिया प्लीमर ना ही एम एल एम, ठीक है। ऑलराउंडर्स में आते हैं दोस्तों।
ऑलराउंडर्स में Amelia Kerr is my favourite player, already बता दिया है आपको, दस ओवर देती हैं, आपको वन डाउन बल्लेबाजी देती हैं एंड रिलायबल भी हैं काफ़ी ज़्यादा, सो मैंने इनको ले लिया है। एमिलिया कर के बाद दोस्तों यहाँ मैंने नेट सिवर को लिया, ये इंग्लैंड की मेन ऑलराउंडर हैं। ओवर कुछ कम कर रही हैं, अब पाँच से छः ओवर कर लेती हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन ज़्यादा भी कर सकती हैं, कई बार डेथ में भी बॉलिंग करती हैं एंड टू डाउन की ये बहुत ही अच्छी प्लेयर हैं, रन्स तो काफ़ी तेज़ी से करती हैं, इसलिए मैंने नेट सिवर को रखा है। सोफी डिवाइन बिल्कुल रखना चाहूँगा, लेकिन अगर हेले जेंसन आती हैं तो मैं इन पर रिस्क ले सकता हूँ ड्रॉप करने का, ठीक है। लेकिन सोफी अगर नहीं आती, सोफी नहीं यहाँ पे इनफैक्ट हेले जेंसन अगर नहीं आती तो फिर मैं सोफी डिवाइन को ही रखना पसंद करूँगा। तो अभी मैंने उन्हीं को रख लिया है। हमारे पास क्रेड है तो हम लिया तो हु को रख सकते हैं, कैथरीन ब्रंट को भी रख सकते हैं। और क्रेड का अभी दिक्कत आएगा थोड़ा, ब्रंट को मैं वैसे नहीं ले पाऊंगा, लेकिन मैंने आपको बताया बॉलिंग में अगर आपको कोई गेम चेंजर चाहिए तो वो कैथरीन ब्रंट है इंग्लैंड से, ठीक है, न्यूजीलैंड से जेस कर, और बल्लेबाजी में न्यूजीलैंड से सूजी बेट्स। ये तीन हमारी गेम चेंजर हैं इस मैच की। I am repeating again, Katherine Brunt यहाँ पे न्यूजीलैंड से आपको ये जेस कर दिखेंगी और बल्लेबाजी में सूजी बेट्स, तो तीन प्लेयर हो गई। मैंने यहाँ पे लिया तो हु को सिलेक्ट कर लिया है क्योंकि ये बॉलिंग अच्छी खासी कर रही हैं और उसके अलावा थोड़े बहुत रन्स कर सकती है, ज़्यादा उम्मीद मत करना, तेज़ खेलती हैं, करेंगी तो फिर बीस पच्चीस रन तेज़ मार जाएँ तो बढ़िया है। अब देखो भैया आ गई ना मुझे क्रेडिट की प्रॉब्लम, मैं यही कह रहा था। अब मैं यहाँ पे लेता हूँ अगर सोफी एक्लेस्टोन, मुझे एट क्रेडिट में दो प्लेयर चाहिए, चलो मैंने शार्लेट डीन ले ली, लेकिन और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, बाकी प्लेयर खेल नहीं रही, सो ये एक प्रॉब्लम आ रही है। दिस इज़ द रीज़न मुझे यहाँ पे एक प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ा था और मैंने एमी सदरवेट को ड्रॉप करके डेनी वाइट को ले लिया था। अब देखो एट क्रेडिट तो प्लेयर मुझे अभी भी लेनी पड़ेंगी, शार्लेट डीन उनको मैंने ले लिया है अपनी टीम में, लास्ट मैच में चार विकेट भी उन्होंने हमें लेके दी थी। आप चाहो श्रबसोल को रख सकते हो, दस ओवर भी कर रही हैं और ये ना चढ़ने वाली बॉलर हैं, अगर ये चढ़ जाती हैं तो तीन से चार विकेट भी ले देती हैं और मेडन भी डालती हैं। हालांकि अभी तक सिर्फ इंडिया के सामने ही परफॉर्मेंस आया है और मैं इनको ना लेते हुए यहाँ पे जेस कर और फ्रांसिस मकई में कंफ्यूज हूँ। फ्रांसिस मकई पता है क्यों? क्योंकि ये बहुत अच्छी स्पिन बॉलर हैं जो थोड़ी सी बल्लेबाजी करती हैं। कर बहुत अच्छी फास्ट बॉलर है, ये highest selected New Zealand bowler होती थी, नाइनटी नाइन्टी परसेंट सिलेक्टेड होता था। इस वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस नहीं आया जेस कर का। एमिलिया कर की ही बहन है जो मेरी फेवरेट है, तो कहीं ना कहीं मैं लेना चाहता हूँ, but I have gone with the spinner right now. अब प्रॉब्लम क्या है, कल का मैच जो था येस्टरडे मैच ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का, आप हाईलाइट्स देखोगे ना, यू विल सी स्पिन ही नहीं हुआ, कोई स्पिन नहीं हुआ। तो क्या मैं स्पिनर को लेके जाऊँ फ्रांसिस मकई या जेस कर? This is an issue. लेकिन 90 ओवर्स की गेम हो गई है, 99 ओवर्स कल खेले गए, हो सकता है कि अब स्पिन हो जाए, ठीक है। कल कंडीशंस देखेंगे, साढ़े तीन बजे मैच है, पिच रिपोर्ट में क्या बताते हैं वो देखेंगे। अगर वहां पे बताया स्पिन होगी तो फ्रांसिस मैके, अदरवाइज जेस कर, ठीक है। अभी हम मैके को रख लेते हैं। ये है मेरी टीम दोस्तों। मेरे को यहाँ पे क्रेडिट एडजस्टमेंट के लिए इंग्लैंड के ओपनर को लेना पड़ा, डेनी वाइट को, और एमी सदरवेट को ड्रॉप करना पड़ा। कैप्टनसी मैंने दोस्तों यहाँ पे अपनी एमिलिया कर को दी है, कैप्टनसी नो प्रॉब्लम, एमिलिया कर को ही देना चाहता हूँ। वाइस कैप्टनसी नेट सिवर को ही देना चाहता हूँ, नो प्रॉब्लम।
ग्रैंड लीग में या अगर आप बहुत डिफरेंट जाना चाहते हो तो डिवाइन ऑप्शन है। मैं इन्हीं पे स्थित रहना चाहता हूँ क्योंकि मेरी फेवरेट है एमिलिया कर और बेस्ट प्लेयर भी इस मैच में वही खेल रही हैं और वीसी नेट सिवर। अगर दोस्तों इस वीडियो से आपको लगता है आपको कुछ हुई है हेल्प तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो। यूट्यूब चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और भाई बेल आइकन भी प्रेस कर लो ताकि मेरे यूट्यूब की वीडियोस जब मैं डालूँ आईपीएल की आपको सारी नोटिफिकेशंस आएँ और आप मज़े से देखें, क्योंकि वहाँ स्टैट्स की होने वाली है भरपार। बहुत सारे स्टैट्स दूंगा उस वीडियोज़ में, आपको बहुत मज़ा आएगा। प्लेयर मैचअप्स ही नहीं, बहुत आगे के स्टैट्स भी आपको देंगे, पुराने भी कुछ री इंट्रोड्यूस करेंगे जैसे bold L B W percentage, venue stats, head to head stats तो मैं आपको बताता ही रहता हूँ। सो कहीं ना कहीं यहाँ पे टेलीग्राम पे भी जुड़ना ज़रूरी है और यूट्यूब पे भी। टेलीग्राम में कैसे जुड़ोगे, वेरीफाइड चैनल है हमारा, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है और टॉप के कमेंट में ज़रूर जुड़ जाएं। चलिए अगली वीडियो में मिलता हूँ।